नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant नहीं पहुंचे पूछताछ के लिए ईडी को भिजवाया पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के चौथे समन पर भी जांच एजेंसी के Ranchi जोनल ऑफिस में शनिवार को उपस्थित नहीं हुए। उन्हें दिन के 11 बजे ईडी ऑफिस में उपस्थित का समन भेजा गया था। मुख्यमंत्री सचिवालय से एक कर्मी ने दोपहर में जाकर एक पत्र ईडी को दिया है। पत्र में मुख्यमंत्री ने ईडी को लिखा है कि एजेंसी के समन के खिलाफ वे सुप्रीम कोर्ट गए थे। सुप्रीम कोर्ट की सलाह पर उन्होंने Jharkhand हाई कोर्ट में अपील की है। ऐसे में Jharkhand हाई कोर्ट का फैसला आने तक उन्हें वक्त दिया जाए। सीएम का पत्र मिलने के बाद अब इस संबंध में ईडी आगे का फैसला सोमवार को लेगी। यहाँ बता दें कि सीएम की ओर से सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद भी उन्हें दूसरा और तीसरा समन भेजकर 24 अगस्त और 9 सितंबर को बुलाया गया था। ऐसे में एजेंसी अब आगे के कानूनी पहलुओं पर विचार कर रही है। सीएम सोरेन को ईडी ने पूछताछ के लिए समन जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में किया है। वंदे भारत ट्रेन के उद्घाटन समारोह का सीएम को न्योता। Ranchi रेल मंडल के डीआरएम जसप्रीत सिंह बिद्रा और सीनियर डीसीएम निशिकांत कुमार शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनके आवासीय कार्यालय पर मिले। रेलवे के दोनों अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को 24 सितंबर 2023 से Ranchi हावड़ा के बीच चलने वाले वंदे भारत एक्सप्रेस के शुभारंभ कार्यक्रम में शामिल होने का निमंत्रण दिया है। बता दें, दानापुर रेल मंडल के डीआरएम जयंत चौधरी ने शुक्रवार को पटना साहेब स्टेशन का निरीक्षण किया। वहीं मौके पर उन्होंने वंदे भारत एक्सप्रेस के पटना साहिब स्टेशन पर ठहराव और उद्घाटन के मौके पर होने वाले आयोजन की तैयारियों का जायजा लिया। डीआरएम ने उद्घाटन समारोह को लेकर स्टेशन परिसर व पार्किंग स्थल का जायजा लिया है। उन्होंने कहा है कि स्टेशन पर यात्री सुविधाएं उपलब्ध है, इनका और विस्तार कर मॉडल स्टेशन की तरह विकसित किया जाएगा। आठ लाख पंद्रह हजार विद्यार्थियों को साइकिल का मिलेगा पैसा। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले एससी, एसटी तथा ओबीसी श्रेणी के आठ लाख पंद्रह हजार छात्र छात्राओं में प्रत्येक के बैंक खाते में साढ़े चार हजार रुपये शीघ्र डाले जाएंगे। राज्य सरकार यह राशि डीबीटी करेगी। बता दें, इन विद्यार्थियों को समय पर साइकिल नहीं मिल सकी थी, अब इसके लिए राशि उनके खाते में डाली जाएगी। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद कल्याण विभाग ने इससे संबंधित संकल्प शुक्रवार को जारी कर दिया है। इसके तहत वित्तीय वर्ष 2020-21, 2021-22 तथा 2022-23 में प्रत्येक वर्ष के लिए निर्धारित 122 करोड़ अर्थात कुल तीन सौ छियासठ करोड़ रुपए की राशि छात्र छात्राओं के खाते में हस्तांतरित की जाएगी। दरअसल इन वित्तीय वर्षों में साइकिल के लिए टेंडर नहीं हो पाने के कारण उस समय कक्षा आठ में नामांकित एससी, एसटी तथा ओबीसी श्रेणी के छात्र छात्राओं को साइकिल नहीं मिल पाई थी।
Cm Hemant पर आग बबूला हुए बाबूलाल, कहा ईडी से बचना चाहते हैं। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Hemant सरकार गरीबों का अनाज बेचकर अपना तिजोरी भर रही है। प्रशासनिक पदाधिकारी ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए ऊपर पैसे देते हैं, तभी तो राज्य में बालू, कोयला, पत्थर, लोहा और जमीन की लूट मची है। तभी तो Hemant सोरेन परिवार सीबीआई व ईडी की जांच के दायरे में है। बाबूलाल मरांडी शनिवार को कोटगढ़ में आयोजित संकल्प यात्रा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने संकल्प यात्रा के बहाने Hemant सरकार को घेरने और 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में भाजपा की जीत सुनिश्चित कराने का संकल्प लिया। कहा है कि Hemant सरकार के कार्यकाल में उग्रवादी हिंसा में बलिदान हुए आश्रित परिवारों की सुधि तक नहीं ली जा रही। Ranchi हावड़ा वंदे भारत का सफर मात्र 460 रुपए में। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन आज के समय में लोगों की सबसे पसंदीदा ट्रेन है। इसकी वजह यह है कि ट्रेन आरामदेह तो है ही, इसकी स्पीड भी अच्छी है। बता दें, बुलेट ट्रेन से पहले यह सेमी हाई स्पीड ट्रेन लोगों को खूब भा रहा है। हालांकि इस ट्रेन में यात्रा करना थोड़ी ज़्यादा ही महंगी है, फिर भी अगर आप इस अत्याधुनिक ट्रेन में यात्रा करना चाहते हैं तो Ranchi से हावड़ा के बीच चलने वाली ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं, वह भी महज 460 रुपये में। बता दें, 460 रुपये खर्च करके आप वंदे भारत की यात्रा करने की अपनी इच्छा पूरी कर लेते हैं। रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand की राजधानी Ranchi से पश्चिम बंगाल की राजधानी से सटे हावड़ा जंक्शन के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाएंगे। दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi मंडल ने इसके किराए की लिस्ट जारी कर दी है। टेट पास पारा शिक्षकों ने रविवार को बुलाई राज्य स्तरीय बैठक। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने राज्य सरकार के खिलाफ उग्र आंदोलन करने का निर्णय लिया है। पिछले 33 दिनों से राजभवन के समक्ष धरना दे रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने सरकार के उदासीन रवैया से नाराज होकर रविवार को राज्य भर के सभी जिलों के टेट पास पारा शिक्षक संघ से जुड़े प्रतिनिधियों की बैठक बुलाई है। इस बैठक में पारा शिक्षक से सहायक अध्यापक बने शिक्षकों के द्वारा सरकार के खिलाफ उग्र आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जाएगी। अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के प्रदेश अध्यक्ष मिथिलेश उपाध्यक्ष ने कहा है कि सरकार अगर उनकी मांगें नहीं मानती है तो उग्र आंदोलन करने के लिए पारा शिक्षक विवश हो जाएंगे। वहीं लातेहार के जिला अध्यक्ष घनश्याम कुमार सरकार की वादा खिलाफी से खासे नाराज हैं। घनश्याम कुमार का मानना है कि सरकार महाधिवक्ता की राय को भी अनसुनी कर रही है। उन्होंने कहा है कि यही वो सरकार है जिसने टेट पास पारा शिक्षकों को वेतनमान देने का भरोसा दिया था और आज चार साल बीत गए, सरकार चुप्पी साधे बैठी है।
पशुओं में लंपी वायरस के खतरे के बावजूद विभाग लापरवाह। Jharkhand के अलग अलग जिलों, प्रखंडों और पंचायतों के पशुपालक पशुओं में हो रही लंपी स्किन डिजीज जैसी बीमारी से परेशान है, लेकिन फिर भी Jharkhand के सरकारी आंकड़ों में राज्य में एक भी लंपी स्किन डिजीज से ग्रसित पशु नहीं है। पशुपालन विभाग की ओर से अभी तक छह जिलों के संदिग्ध पशुओं से लिए गए पंचानवे सैंपल को जांच के लिए National Institute of High Security Disease Bhopal भेजा गया, जिसकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। जब तक वहां से रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आएगी तब तक Jharkhand लंपी वायरस से मुक्त माना जाएगा। एक ओर जहां राज्य के पशुपालक पशुओं में हो रही लंपी स्किन डिजीज जैसी बीमारी से परेशान हैं, वहीं पशुपालन विभाग की लापरवाही का आलम यह है कि संदिग्ध पशुओं का लिया गया सैंपल मुख्यालय नहीं भेजा जाता। अज्ञात अपराधियों ने कोयला लोड हाईवा में लगाई आग। Ranchi में कोयला लोड हाईवा में आगजनी का मामला प्रकाश में आया है। घटना खलारी थाना क्षेत्र की है। अपराधियों ने पहले गोली चलाई, इसके बाद हाईवा में आग लगा दी। जानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और छानबीन में जुट गई है। बता दें, कोयला ट्रांसपोर्ट में लगे हाईवा को अज्ञात अपराधियों ने आग लगा दी है। वही घटना में हाईवा चालक के जलने की भी अफवाह है। घटना शुक्रवार की देर रात करीब डेढ़ बजे की है। बता दें, खलारी थाना क्षेत्र के सीसीएल एनके एरिया के पुरानाडीह परियोजना क्षेत्र के जमडीह में हुई है, जहां चार से पाँच की संख्या में युवकों ने हाईवा में आग लगा दी है। Jharkhand में पांच जगहों पर जल्द खुलेंगे केंद्रीय विद्यालय। Jharkhand में पांच जगहों पर नए केंद्रीय विद्यालय खुलेंगे। इनमें देवघर, जमशेदपुर, राजमहल, साहेबगंज, पाकुड़ तथा महगामा के गोड्डा शामिल हैं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इन जिलों के उपायुक्तों से जमीन की उपलब्धता तथा प्रस्ताव से संबंधित जानकारी ली है। साथ ही जल्द से जल्द सभी आवश्यक प्रक्रियाओं को पूरा करने का निर्देश दिया है। देवघर में एम्स परिसर में केंद्रीय विद्यालय की स्थापना के लिए जमीन उपलब्ध कराई गई। इसकी जानकारी केंद्रीय विद्यालय संगठन के Ranchi स्थित क्षेत्रीय कार्यालय को दे दी गई है। इसी तरह जमशेदपुर में केंद्रीय विद्यालय की दूसरी शाखा की स्थापना होगी। उपायुक्त से जमीन की उपयुक्तता को लेकर प्रस्ताव मांगा गया है। सेवा पखवाड़ा को लेकर स्कूल कॉलेजों में चलाए जागरूकता अभियान। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की संयुक्त सचिव आराधना पटनायक Jharkhand में है। राजधानी Ranchi के रिम्स में शनिवार को सेवा पखवाड़ा को लेकर आयोजित बैठक में उन्होंने इसे सफल बनाने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी उपायुक्तों व सिविल सर्जनों से कहा है कि सेवा पखवाड़ा के तहत स्वास्थ्य से जुड़े कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाना है। रक्तदान और अंगदान को बढ़ावा दिया जाना है। इसके लिए स्कूलों, कॉलेजों, कार्यालयों व औद्योगिक संस्थानों में जागरूकता अभियान और कैंप लगाए। Jharkhand में स्वास्थ्य के क्षेत्र में किए जा रहे कार्यों को राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुखता से दिखाए जाने की जरूरत है। सेवा पखवाड़ा की सफलता को लेकर Jharkhand में सभी को मिलकर काम करना होगा।
भाषा खतियान संघर्ष समिति ने की जन जागृति सभा। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति की जन जागृति सभा पटमदा प्रखंड के धाधकीडीह गांव में भीम मुर्मू के अध्यक्षता में शनिवार को संपन्न हुई। सभा का शुभारंभ Jharkhand आंदोलन के मसीहा विनोद बिहारी महतो के चित्र पर पुष्प अर्पण से हुआ है। इस दौरान समिति के सदस्य विश्वनाथ महतो ने स्वर्गीय महतो के विचारों पर प्रकाश डालते हुए कहा है कि युवाओं को उनके आदर्शों पर चलकर समाज व देश के हित में काम करना होगा। उन्होंने Jharkhand के वर्तमान परिदृश्य पर झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के विचार और आदर्शों को लोगों के सामने रखा है। टाटा नगर जम्मू तवी में भीषण डकैती। सीआईसी सेक्शन के लातेहार व बरवाडीह रेलवे स्टेशन के बीच शनिवार की रात संबलपुर टाटा नगर से जम्मू तवी जा रही अठारह तीन जीरो नौ मुरी एक्सप्रेस के एस नौ कोच में आठ से दस अज्ञात अपराध कर्मियों ने हथियार के बल पर जमकर लूटपाट मचाई है। अपराधियों ने दहशत फैलाने के लिए हवा में पाँच से छह चक्र फायर भी किया है। घटना को अंजाम देने के बाद सभी अपराधी बरवाडीह स्टेशन से पहले चेन पुलिंग का ट्रेन से उतरकर भाग गए। बता दें, स्टेशन अधिकारियों के अनुसार सभी अपराधी लातेहार स्टेशन से ही ट्रेन में सवार हुए थे। लातेहार से ट्रेन के खुलते ही इनमें से अलग अलग अच्छा में बढ़कर अपराधियों ने एस आठ एवं एस दस को जोड़ने वाली इंटरकनेक्ट स्थान पर अपना कब्जा जमा लिया। प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति का मामला फिर कोर्ट पहुंचा। Jharkhand में मध्य विद्यालय के शिक्षकों को अब तक प्रोन्नति नहीं मिली है। शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद भी कई जिलों के द्वारा अब तक इसकी प्रक्रिया पूरी नहीं की गई। Jharkhand में अलग अलग समय में नियुक्त शिक्षकों की प्रोन्नति को लेकर आपस ही उनके हित में टकराव की स्थिति है। हाई कोर्ट द्वारा पिछले दिनों शिक्षकों की प्रोन्नति को लेकर दिए आदेश के खिलाफ संघ ने हाई कोर्ट में एसएलपी दायर किया है। एसएलपी Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ ने दायर किया है। संघ प्रारंभिक शिक्षक प्रोन्नति नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे के अनुरूप प्रोन्नति की मांग कर रहा है। वहीं संघ के प्रदेश महासचिव बलजीत सिंह ने बताया कि राज्य गठन के बाद Jharkhand में प्रोन्नति नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे को अंगीकृत किया गया। इसके लिए अलग से कोई नियमावली नहीं बनी, पर विभाग द्वारा नियमावली के अनुरूप प्रोन्नति नहीं दी जा रही है। Jharkhand में छात्राओं महिला कर्मी की सुरक्षा होगी सख्त। राज्य के कॉलेजों तथा विश्वविद्यालयों को छात्राओं एवं महिला कर्मियों की सुरक्षा के लिए अनिवार्य रूप से पर्याप्त महिला सुरक्षा गार्ड रखने होंगे। मुख्य द्वार पर भी महिला सुरक्षा गार्ड की तैनाती करनी होगी।
मुख्य द्वार सहित महत्वपूर्ण जगहों पर सीसीटीवी भी लगाना होगा। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने उच्च शिक्षण संस्थानों में छात्राओं तथा महिला कर्मियों की सुरक्षा के लिए गाइडलाइन लागू करने का निर्णय लिया है। इसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया, जिस पर 30 अक्टूबर तक लोगों से सुझाव व आपत्तियां मांगी गई है। प्रस्तावित गाइडलाइन के अनुसार सभी छात्र छात्राओं, शिक्षकों तथा कर्मियों को फोटो पहचान पत्र दिया जाएगा, जिसे गले में लटकाना अनिवार्य होगा। नई पेंशन नियमावली बनाने की तैयारी में Hemant सरकार। Jharkhand सरकार नई पेंशन नियमावली बनाने की तैयारी कर रही है। Jharkhand पेंशन नियमावली बहुत पुराना हो गई है। नई पेंशन स्कीम से पुरानी पेंशन स्कीम में आए पदाधिकारियों को इसका लाभ लेने में समस्या आ रही है। कई पदाधिकारी की सेवा अवधि 10 साल भी नहीं हुई है, जबकि ऐसे पदाधिकारियों की संख्या भी काफ़ी है जिनकी सेवा अवधि 12 से 15 वर्ष ही हो पा रही है। पूर्ण पेंशन के लिए सेवा अवधि को बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। मौजूदा समय में यह अवधि 20 साल निर्धारित है, जबकि 50 फीसदी पेंशन के लिए सेवा अवधि 10 वर्ष तय है। धन्यवाद।